नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। एक बात देखिएगा, ये वाला भाग हमारी हथेली में निम्न मंगल का होता है और ये वाला जो भाग होता है ये हमारी हथेली में उच्च मंगल का होता है, ठीक है ना। और ये जो ग्रह हैं ये हमारे पराक्रम को दिखाते हैं, हमारे एनर्जेटिक स्वभाव को दिखाते हैं और इसमें जो लकीरें बनती है उनका विशेष महत्व होता है, चाहे इसमें बने चाहे इसमें बने। और इन दोनों ग्रहों से किसी ग्रह में कोई अगर लकीर जाती है तो उसका फायदा भी ज़बरदस्त होता है, उसका महत्व भी बहुत अच्छा होता है। अब यहाँ पे देखेंगे आप, ये उच्च मंगल से यहाँ पे इस प्रकार की लकीर है और सीधा जाके वो सूर्य पर्वत पे पहुँच रही है। ये वाला जो भाग है ये सूर्य का पर्वत है, इस पर्वत पे पहुँच रही है। और देखिएगा किसी भी व्यक्ति के जीवन में हथेली में अगर यहाँ से कोई रेखा चलकर सूर्य के पर्वत पे पहुँचती है तो निश्चित रूप से जो है ऐसे जातकों का जो भाग्योदय होता है वो विदेश में होता है। विदेश में जो है ऐसे लोगों का भाग्योदय होता है, किसी मल्टीनेशनल कंपनी में बिग सैलरी में बिग जॉब ऐसे लोगों को मिलती है। ये इस चीज़ को दिखाता है। और आपके जीवन में ठीक पैंतीसवें वर्ष में शादी के योग भी बन रहे हैं और पैंतीसवें वर्ष में विदेश में बड़ी कंपनी में नौकरी के योग भी बन रहे हैं बड़े पद पे। ये इस चीज़ को दिखा रहा है। अगर आप विदेश में नहीं जाते हैं, वहाँ आपका कोई जो है रुझान नहीं है, तो ये रेखा राजनीति के लिए, राजनीति में अप, अपने दबदबा के लिए, अपने पावर और पोजीशन को दिखाती है। उसके साथ साथ यहाँ पे ये आपका जो है बृहस्पति का पर्वत है, इसमें इस प्रकार का चतुष्कोण हो और बृहस्पति का पर्वत शानदार हो, जैसे आपकी हथेली में है, शानदार नहीं है बृहस्पति का पर्वत, लेकिन चतुष्कोण शानदार है, तो ऐसे लोग कुशल प्रशासक होते हैं। गरीब घर में पैदा होकर भी अत्यंत उच्च पद की प्राप्ति करते हैं, ठीक है ना। ये पद ही बता रहा है उच्च पद की प्राप्ति, लेकिन नौकरी में, किसी मल्टीनेशनल कंपनी में, राजनीति में नहीं और नहीं किसी व्यापार में।
आपकी हथेली नौकरी को दिखा रही है, न तो व्यापार दिखा रहा है, न राजनीति दिखा रहा है अभी। और पैंतीसवें वर्ष तक तो खासकर कुछ नजर नहीं आ रहा है राजनीति के क्षेत्र में। अभी बताता हूं मैं क्या चीजें हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, ये मुख्य रेखाएं थी, मैंने आपको बता दी है। आपकी हथेली में अगर यहाँ पे देखेंगे तो केवल छोटी बड़ी बहुत सारी रेखाएं एक दूसरे को काट करके जाल बना रही है और जो कहीं ना कहीं नेगेटिव ऊर्जा को दिखा रहा है। और इस चीज का पहला प्रभाव आपके जीवन के मन पर, आपके जीवन के मस्तिष्क पे पड़ता है, आपके मन पर और मस्तिष्क पे। जीवन में उलझन की स्थिति उत्पन्न होने बैठ जाती है, उलझने बहुत ज़्यादा आने बैठ जाती हैं। जीवन में कन्फ्यूजन की स्थिति ये क्रिएट करनी शुरू कर लेती है और व्यक्ति को दुविधा में डालना शुरू कर लेती है। व्यक्ति दुविधा में रहता है और जो उसकी निर्णय लेने की ताकत है उसको ये छीण भी करती है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है। एक एग्जाम्पल के तौर पे करियर को ही ले लो, व्यक्ति तय नहीं कर पाता है कि मैं व्यापार करूं या नौकरी करूं या किस प्रकार की नौकरी करूं, किस प्रकार का व्यापार करूं, किस क्षेत्र में मुझे तरक्की मिलने वाली है। ये डिसीजन नहीं ले पाता है। वो डिसीजन अपना दूसरे पे छोड़ देता है और दूसरा जो डिसीजन लेता है वो इसको फिट नहीं बैठता है। ये ऐसी स्थितियों को व्यक्ति के जीवन में खड़ा करता है। दूसरा इसका प्रभाव रिश्तों पे पड़ता है, चाहे दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे परिवार का रिश्ता हो या कुटुंब का रिश्ता हो। ऐसी स्थिति में रिश्ते नहीं बन पाते हैं। मानी अगर विवाह के लिए ऐसा व्यक्ति प्रयास कर रहा हो तो जल्दी से शादी नहीं होती है। कहीं ना कोई या तो रिश्ता नहीं जम पाता है, या परिस्थितियां सामने आती हैं, या बनता बनता काम बिगड़ जाता है, लेकिन रिश्ते नहीं बन पाते हैं। और बन भी गए तो वो रिश्ते मैनेज नहीं हो पाते हैं। और उससे जो परिवार का सुख होता है, रिश्तों का, जो कुटुंब के रिश्तों का सुख होता है, उसका जो चरम सुख है, उसके आगे परिस्थितियां खड़ी होती हैं तो ये रिश्तों पे इस प्रकार का प्रभाव डालता है, जो डाल भी रहा है। और तीसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। हो सकता है कुटुंब के कारण धन खूब आ रहा हो, लेकिन अपने कमाई हुई जो धन है वो कहीं ना कहीं बीमारों अवस्था में पहुंचता रहता है, वो आपको दरिद्रता की ओर धकेलता है। और चौथा इसका जो प्रभाव है आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है। ध्यान रखिएगा, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, इसमें विकार आने शुरू हो जाते हैं।
पांचवा इसका जो मुख्य प्रभाव है, आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पे पड़ता है। आपका जो सफलता का स्तर है, वो सफलता का स्तर उसका पैराग्राफ ज़ीरो की तरफ़ आना खिसकना शुरू हो जाता है। मनी जीवन के जो मुख्य पाँच आयाम हैं, जो जीवन काल के लिए बहुत ज़रूरी हैं, उन पे इसका प्रभाव पड़ता है। क्या करना चाहिए, इस चीज़ को सबसे पहले सुधारना है आपने। और देखिएगा, मैं पुनः कह रहा हूँ, इसके लिए मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और वनस्पति स्नान दे रहा हूँ। विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ जीवन काल में आपको होगा। अब थोड़ा हम आपके सवालों के ऊपर जाते हैं, फिर मैं एक एक करके जो है चीज़ों को बताता हूँ। आपका पहला सवाल है, विवाह का योग कब तक का है, कहीं रिश्ता जम नहीं पा रहा है, इसका उपाय बताएँ। उपाय मैं निश्चित तौर पे इसका बताऊंगा आपको, बहुत अच्छा उपाय बताऊंगा। भगवान ने चाहा तो ठीक पैंतीसवें वर्ष तक योग तो बने हुए हैं, लेकिन कोई ना कोई समस्याएं हथेली में हैं, जिसके कारण जो है रिश्ता नहीं जम पा रहा है, शादी नहीं हो पा रही है। शानदार उपाय बताऊंगा, अगर करेंगे तो निश्चित ही जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक भगवान ने चाहा तो इनकी शादी हो जाएगी, इनके शानदार योग बन रहे हैं। और ये मैं दिखा भी लेता हूँ। ये रेखा इस तरह से जा रही है, ये रेखा इस तरह से जा रही है, ये रेखा इस तरह से जा रही है और ये रेखा इस तरह से जा रही है। दो चीज़ें कह रही है। एक तो ये बता रहा है कि जो शादी का रिश्ता है निश्चित तौर पे पैंतीसवें वर्ष तक आपके जीवन काल में जो है शादी के योग है, निश्चित रूप से शादी हो जाएगी। दूसरा ये बता रहा है आपके इष्ट देव को, आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं, देवादिदेव महादेव हैं, और जो आपकी अधिष्ठात्री देवी है वो माँ पार्वती हैं। दूसरा ये बता रहा है कि जीवन काल के ठीक पैंतीसवें वर्ष से लेके और पचपनवें वर्ष के बीच में धन कमाने के शानदार अवसर आपके पास आ रहे हैं। अगर आपने बुद्धिमत्ता से काम ले लिया तो निश्चित ही जो है धन के योग बन रहे हैं, और खासकर शादी होने के बाद इसमें इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है, ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता रहा है। अब आपने दूसरा मुख्य प्रश्न किया है, व्यापार किस क्षेत्र में करना चाहिए, क्योंकि मेरा कार्य कुछ दिनों तक चलता है, फिर उसमें बहुत सारी बाधाएं आने लग जाती हैं। आपके पूरे घर में जो है नज़र दोष दिखाई दे रहा है, इसका उपाय करवाएगा। और दो काम आपने अपने जीवन में करने हैं।
एक तो ये पितृपक्ष आ रहा है, जो श्राद्ध आ रहे हैं, हल्का पितृदोष भी आपके घर में है, अपने कुल पुरोहित को बुला के, अगर कुल पुरोहित नहीं है तो किसी कर्मकांडी जानकार ब्राह्मण को बुला करके इस पितृपक्ष में अपने पितरों के निमित्त बहुत अच्छा श्राद्ध कीजिएगा और उनको कहिएगा कि पितृदोष है, इसको ठीक करना है, तो निश्चित ही ब्राह्मण बहुत अच्छी पूजा कर्म करेंगे और पितृदोष निकल जाएगा। दूसरी बात, नवरात्रि आ रहे हैं, उसके बाद आपके घर में नजर दोष बहुत ज़्यादा है, तो उन नवरात्रों में चाहे आप सप्तमी तिथि हो, चाहे अष्टमी तिथि हो, चाहे नवमी तिथि हो, किसी जानकार ब्राह्मण को बुला करके शानदार हवन कीजिएगा, माँ भगवती का जो है पाठ करिएगा, उनका पूरा हवन करिएगा, आपके घर से नज़र दोष निकल जाएगा। ठीक है, ये दो तीन काम आपने करने हैं। तो आपके जो कार्य कुछ दिन चलते हैं, फिर बाधाएं आती हैं, वो चीज़ें रुक जाएंगी, आपके कार्य शानदार स्थिति में चलेंगे। अब व्यापार का अगर क्षेत्र देखें तो इनका शुक्र और ग्रहों से मजबूत है, तो रेडीमेड कपड़ों का व्यापार है या जो लग्जरी आइटम है उनका व्यापार है या आपके जो है ब्यूटी इंडस्ट्री का व्यापार है, ये इनके लिए ठीक रहेगा। और वैसे सच कहो तो इनके हथेली में व्यापार नहीं दिखाई दे रहा है, नौकरी दिखाई दे रही है। अगर नौकरी में ये जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आपने तीसरा बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा है, पावर और पोजीशन की स्थिति क्या है इनकी, क्योंकि आपका परिवार राजनीति वाले घर से डिपेंड करता है। वो तो ठीक है, राजनीति वाले घर से डिपेंड करता है, वो इनकी हथेली में चिन्ह भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन राजनीति में पावर और दबदबा के लिए चार ग्रह मजबूत होने बहुत ज़रूरी है। और बहुत ज़्यादा मजबूत ना हो, कम से कम थोड़ा तो हो। उसमें मंगल है, तो इनके मंगल बहुत अच्छे हैं, तो कोई चिंता नहीं है। उसमें बृहस्पति है, बृहस्पति अपने आप उभर आएगा दो ढाई साल के बाद, तो चीज़ों को ठीक रखेगा। लेकिन इसका, इनका सूर्य जो सरकार का कारक होता है, जो आपको विस्तार देता है, फैलाव देता है, नाम और यश देता है, और चंद्रमा आपका ठीक नहीं, ये दो ग्रह बहुत वीक हैं। तो मैं नहीं समझता हूँ अभी तकरीबन चार पाँच सालों तक कि कहीं ना कहीं इनको कोई पावर या पोजीशन की स्थिति में ये आएंगे, जिस तरह से ग्रह स्थिति अच्छी नहीं है। हाँ, इनको ठीक करते हैं तो निश्चित रूप से ये रेखा हुआ, ये चतुष्कोण हुआ, ये ज़बरदस्त में है, आगे इसका इनको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा।
शारीरिक स्थिति का क्या पोजीशन है आने वाले समय में। अगर सूर्य इसी तरह रहा तो चाहे शारीरिक हो चाहे मानसिक हो, परिस्थितियाँ सामने आएंगी और कोई खास चीज़ नहीं दिखाई दे रही है, तो इसलिए सूर्य को ठीक करें और इस नेगेटिव ऊर्जा को हटा ले तो चीज़ें बेहतरीन रहेगी, चिंता करने की ज़रूरत नहीं दिखाई दे रही है। अब आपकी हथेली में चलते हैं हम कुछ अन्य चीज़ों पे। एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, दो देखिएगा, यहाँ पे रिंग फिंगर है, इसके नीचे का ये भाग है, ये सूर्य का भाग है और ये सूर्य का भाग बिल्कुल बैठा हुआ है। जब ये सूर्य का भाग इस प्रकार से बैठा होता है हथेली में, तो हमारे जितने भी प्रयास हैं वो प्रयास सफल नहीं हो पाते हैं। चाहे किसी भी क्षेत्र में आप प्रयास करो, वो प्रयास सफल नहीं हो पाते हैं, उसमें असफलता मिलती है। दूसरा, जो आपके अंदर योग्यता होती है, जो आपके अंदर क्वालिटी होती है, चीज़ें उस प्रकार से निखर के नहीं आ पाती हैं, उभर के नहीं आ पाती हैं। और तीसरा, चौथा, अगर हम बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं रहती है। एक सहजता से, एक सरलता से ऐसे में रास्ता नहीं मिल पाता है। जो मेहनत आप करते हैं, जो परिश्रम आप करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो नहीं मिल पाता है। ऐसे में अगर आप व्यापार की तरफ जाते हैं तो व्यापार में न तो वो विस्तार मिलता है, न वो फैलाव मिलता है, न नाम मिलता है, न यश मिल पाता है। जिसके लिए आपने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गए थे। ऐसे में अगर आप नौकरी भी कर रहे होते हैं तो नौकरी में वो वास्तविक ग्रोथ नहीं मिल पाता है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। क्या करना चाहिए? ऐसे लोगों को एक दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य उपासना करनी चाहिए। अगर आप विधिवत तरीके से सूर्य क्रिया करते हैं तो धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आने बैठ जाते हैं और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ता है। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होती है, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होता है और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाता है। फिर चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे जीवन का उत्साह हो, चाहे उसकी ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ती है। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहती हैं। तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करिएगा, लाभ होगा।
चंद्रमा की स्थिति भी यहाँ पे बहुत अच्छी नहीं दिखाई दे रही है अभी कम से कम 18 महीने तक। यहाँ पे बता रहा है कि मानसिक रूप से थोड़ा सा जो है गड़बड़ हिसाब रहेगा, ठीक है ना, और थोड़ा इमोशनली परेशान रह सकते हैं। कभी-कभी मन व्याकुल हो सकता है, मन भटक सकता है, मन उदास से रह सकता है या कार्यों में मन नहीं लग सकता है। और अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का भी आपको ध्यान रखना होगा, पेट का। कभी-कभी नींद आने में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। माँ के साथ थोड़ा सा जो है यहाँ पे विचारों का आदान प्रदान या माँ का जो पूरा सुख है उसमें हल्की कमी देता है ये। अगर ऐसा हो रहा है तो पानी का सेवन ज़्यादा करें, खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करें, चीज़ें ठीक होने शुरू हो जाएगी। अब चलते हैं आपकी हथेली में अन्य चीज़ों की तरफ। यहाँ पे ये बृहस्पति है आपका, बहुत सुंदर चिन्ह है, लेकिन बृहस्पति साधारण अवस्था में बैठ गया है और इस अवस्था में ये आपके अंदर भी साधारणता देते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में शिक्षा का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चिकित्सा का क्षेत्र हो, मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, वाणिज्य का क्षेत्र हो और कानून का क्षेत्र हो तथा राजनीति का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में व्यक्ति काम करने की सोच रहा हो या काम कर रहा हो तो बहुत बड़ी कामयाबी नहीं मिलती है। इसके लिए बृहस्पति को ठीक करना बहुत ज़रूरी होता है। और देखिएगा ऐसे में अपने से बड़ों का, चाहे पद में बड़ा हो चाहे उम्र में बड़ा हो, बहुत ज़्यादा सहयोग नहीं मिल पाता है। तो इन चीज़ों को ठीक करने के लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और एक आपको वनस्पति स्नान और सूर्य उपासना जरूर करनी चाहिए। अगर आप ये करते हैं तो निश्चित ही आने वाले समय में आपको अच्छा लाभ होगा। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। यहाँ पे ये पूरी तरह से इस तरफ झुक रही है तो मस्तिष्क से जिसमें बहुत ज़्यादा काम चलता हो, ऐसा कार्य आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा। नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी ज़्यादातर यही बना रहेगा। धन कमाने की ललक अच्छी रहेगी और कम्युनिकेशन स्किल्स में भी आगे अच्छी वृद्धि हो रही है, इसका लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसका भी लाभ दिखाई दे रहा है आगे।
इस तरह से हृदय की रेखा है। आने वाले समय में जहाँ रहस्यमय विद्याओं की तरफ आकर्षण ज़्यादा रहेगा, इसकी नॉलेज भी बहुत अच्छी रहेगी और महत्वाकांक्षा बढ़ने वाली है। सोच बहुत अच्छी या आगे बढ़ने की रहेगी और आपकी इच्छा भी कहीं ना कहीं टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी। और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े, जुगाड़ लगाना पड़े, हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े, ये चीज़ें भी दिखाई दे रही हैं, ये चीज़ें रहेंगी। यहाँ से एक रेखा इस पे मिल रही है, तो ऐसे में मंगल का प्रभाव के कारण, मंगल दोष आने के कारण शादी ब्याह वगैरह में अड़चने आती हैं और विवाह बहुत जो है लेट होता है। तो ये भी इसका प्रथम कारक है। मस्तिष्क रेखा सीधा चंद्रमा की ओर आ रहा है और चंद्रमा कल्पना का कारक है। मानी आपका जो मन है वो बहुत ज़्यादा सोचने वाला मन है। आप ज़्यादातर कल्पनाओं में डूबे रहते हैं और आपका जो मन है वो भी इस समय एकाग्रचित कम हो पा रहा है, लेकिन श्रेष्ठ सफलता होगी, लेकिन कल्पनाएँ भी बहुत ज़्यादा रहेंगी, ये दिखाई दे रहा है। जीवन की रेखा इस तरह से दिख रही है। जन्म स्थान से दूर ज़्यादा तरक्की है, जन्म स्थान में रहकर बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं है। मंगल की रेखा भी आ रही है, आने वाले समय में दूसरों का सहयोग भी अच्छा मिलेगा। जीवन के पैंतीसवें वर्ष से एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन दिखाई दे रहा है, जो अच्छे संकेत हैं। करियर और धन की रेखा इस तरह से आ रही है। आने वाले समय में ठीक पैंतीसवें वर्ष से अड़तीसवें वर्ष, इकतालीसवां वर्ष, पैंतालीसवां वर्ष और सत्तावनवां वर्ष आपके जीवन के लिए बहुत शानदार चीज़ों को लेके आ रहा है। भाग्योदय की स्थिति दो बार दिखाई दे रही है, एक तो छत्तीसवें वर्ष में, एक पैंतालीसवें वर्ष में आपकी भाग्योदय की स्थिति शानदार स्थिति में आ रही है, इसका लाभ होगा। शुक्र का पर्वत ज़्यादा उभर गया है और जब ये ज़्यादा उभरता है और बृहस्पति का पर्वत कमज़ोर होता है तो ऐसे में जो स्त्री कारक ग्रह है, तो ऐसे में जो वास्तविक सुख है, चाहे दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे शारीरिक सुख हो, चाहे मानसिक सुख हो, या चाहे जो है आपका भौतिक सुख सुविधाओं का सुख हो, लाख प्रयास करने पर भी वो सुख उस प्रकार से नहीं मिल पाता है जिस प्रकार से मिलना चाहिए। तो इसको बैलेंस करने के लिए आपको निश्चित रूप से दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करनी चाहिए। दोनों मंगल आपके ठीक है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, इसके बारे में हमने बता दिया है। शनि की स्थिति भी अभी जो है कभी-कभी बेवजह की चिंताएं दे रहा है या कभी-कभी जो है कुछ वजहें पैदा कर रहा है, लेकिन ठीक हो जाएगा। इसके बारे में हमने बता दिया है। बुध धीरे धीरे ठीक आ रहा है, इसका लाभ होगा। अब देखिएगा आपने करना क्या है। मैंने बता दिया पितृपक्ष आ रहे हैं, पितरों के निमित्त जो है आपने श्राद्ध करना है अच्छे ब्राह्मण से। उसके बाद नवरात्रे आ रहे हैं, घर में जो जो नेगेटिव ऊर्जा है, जो सब चीज़ों में बिखराव की स्थिति पैदा कर रहा है, इस चीज़ को रोकना है। और चाहे जो है सप्तमी हो, अष्टमी हो, नवमी हो, इन तीन दिनों में से अगर तीनों दिन हो सके तो बहुत अच्छा है, नहीं तो एक दिन आपको जो है अपने घर में अच्छा खासा यज्ञ करना है। तीन पाँच जितने भी ब्राह्मणों को आप बुला सकते हैं बुलाइएगा और एक शानदार यज्ञ करिएगा, हवन करिएगा घर में, और निश्चित ही जो है नवग्रहों की पूरी पूजा करिएगा, उनको कहिएगा तो आपके घर में जो नज़र दोष है वो ख़त्म हो जाएगा। दो काम ये हुए। तीसरा, आपने पर्सनली क्या करना है, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और एक वनस्पति का स्नान आपने करना है। ये अगर आप करते हैं और सूर्य उपासना, तो निश्चित तौर पे आपको बहुत अच्छा लाभ होगा, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।